और राकेश टिकेट ने इस बीच कहा है कि हमारा प्रदर्शन शांती पून रहेगा तो राकेश टिकेट कह रहे हैं कि जाम में फसने वालों को फल और पानी देंगे और ये जो प्रदर्शन है पून रूप से शांती पून रहने वाला है तो इराकेश टिकैत जो कि भारते किसान यूनियन के प्रवक्ता है उनका कहना कि किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी जो जाम में फसेंगे भी लोग उनको फल और पानी देंगे बंद भी एक अंदोलन का इस्सा है अगया इस फोल्टिकल पाल्टी बंद करती हैं जब वह सत्ता सा बहर रहती है तो बंद का सहरा लेती है उनको यह लगया होगा कि सरकारे ठीक नहीं कर तो भी सवार्थन दे दे लिए विपक्स का काम समर्थन देने का हैं और हमारा तो यह रहता है कि जब बंद करते हैं गर कोई जाम में दो-तीन गंटे के लिए फस भी जाता है तो उनको पाणी पिलाते हैं केले खिलवाते हैं तो हमार तो अलग तरह का कॉंसेप्ट हैं सरकार चितनी बात करेगी हम बात करेगी लेकिन पूरे देश के किसानों की कुछ मसले हैं दिल्ली में बटीस साल बाद में इस हिसाब से किसान आया है कि सरकार साम बहुत अच्छे तरह से हम बात कर सकें और हम лекतारी में बात करेंगे हम में उम्मेद हैं कि जो हमारी डिमांड है पुरी उसको सरकार पुरा करेगी तू राकेश चिकेत को आप सुने तो चो कह रहे हैं कि हमारा जो ये प्रदर्शन है वो पूरूप से शांती पूरवक रहने वाला है जो जाम में लोग फसेंगे, उन्हें फल और पानी देंगे किसी तरह की कोई परिशानी नहीं होगी हमारी मागे हैं और समवाद जो है, बाचीत है वो जारी है और वो कोशिश तो की ही जा रही है लेकिन इस तरह के बंद पहले भी बुलाई जाते रहे हैं उनका आवान पहले भी होता रहा